रहा था। वह इधर उधर उड़ता हुआ पानी की तलाश कर रहा था, पर उसे कहीं भी पानी नहीं दिखाई दिया। सभी जलाशय सूख गए थे। अंत में कौए को एक मकान के पास एक घड़ा दिखाई दिया। वह घड़े के पास गया। घड़े में थोड़ा सा पानी था, पर उसकी चोंच पानी तक नहीं पहुंच सकती थी, क्योंकि घड़े में पानी नीचे था। अचानक उसे एक उपाय सूझा। वह जमीन से एक एक कंकड़ उठाकर घड़े में डालने लगा। धीरे धीरे घड़े का पानी ऊपर आने लगा। अब कौए की चोंच पानी तक पहुंच सकती थी। कौए ने जी भरकर पानी पिया और खुशी से कांव कांव करता उड़ गया।